अब अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो ना तो मैं शौर हूँ कि आप भी अपने डिवाइस पे Android customization वाली चीज़ों को करते हो या पिर करना चाहते हो लेकिन अगर आप इस चीज में नए हो तो आपके लिए एक topic लेकर करके आया हूँ आज जो है backup and restore अब ये हम में से स आपको पता होता है सबने देखा होता है कुछ लोगों को तो इसका काम भी पता होगा बट इसको कोई भी उतना जादा यूज नहीं करता जो लोग बहुत ज़्यादा expert है उनके लिए मैं नहीं कहना चाहूंगा कुछ भी लेकिन वो लोग जिनको नहीं पता जादा कुछ इ लेकर जाना पर सकता है जहां से आप आए हो इन शॉट अगर आपके फोन पे कुछ भी बिगड़ जाता है तो उसको वापस पहले जैसा करने के लिए आपको बैक अप और रिस्टोर वाले ऑप्शन की बहुत जादा जरूरत परती है और आज के वीडियो में इन्ही ऑप्शन है ये कस्टम रॉम भी हो सकती है बट मेरे केस में ये एक कस्टम रॉम है जब आप पहली बार अपने फोन का बूट लोडर अन्लॉक करोगे उस पर कस्टम रिकविर इंस्टॉल करोगे तो आपके फोन पे वो स्टाउक रॉम होगी और उसका बैक अप लेना बहुत के से कर रहे हो और वो प्रॉपरली नहीं हो पाई तो आप फस जाओगे फिर आपको लगेगा कि इसको कम से कम पहले जासे तो कर ही लूँ तो उस इसमें बैकप बहुत जादा काम हैगा अब यह एक कस्टम रॉम है तो इसको आम बैकप करेंगे दौनों का प्रॉसस सेम रहने वाला है चाहे आप कस्टम यूज करें चाहे आप स्टॉक यूज करें कैसे बैकप करना चलिए देख लेते हैं तो सबसे पहले आपको अपने फो सब्सक्राइबरी का इस्तेमाल करके आप बैकप लें उसी का इस्तेमाल करके आप रिस्टोर भी करें वह थोड़ा सा जादा आसान रहता है अब आप चाहे टीम विन कर रहे हैं जो की TWRP है तो उसी से सारा काम करें अब यहां पर आपको दो ऑप्शन दिखेंगे बैकप एं करनल होता है और इसके बाद में जो आपके फोन की cash files बनती है वो cash partition में जाती है जो आपके फोन की recovery जो अभी आप देख रहे हो TWRP चल रही है वो यह recovery वाला है इसके अलावा काफी सारी चीज़े आपको वैसी ही देखने को मिल जाती है तो इसमें जो चीज़े जरूरी होती है वो क्या होती है system, vendor, recovery, boot लगबग हर चीज मैं आपसे कहना चाहूंगा ज़रूरी होती है EFS भी जरूरी होता है modem भी जरूरी होता है यह आपको data का फोल्ट दिख रहा है इसको बैकप कर लें इसमें exclude storage तो अगर आपको manually option मिलता है छोड़ने का तो आप छोड़ सकते हैं नहीं मिलता है तो आप इसको backup कर सकते हैं अब मैंने सारे partitions को select कर लिया है अब select करने के बाद में हमें storage करनी है कि अगर मुझे यह backup ले करते हैं तो उस backup को ने computer में transfer कर सकते हैं और backup लेने से पहले आपको एक चीज़ और भी बता दूँ यहां को कुछ चीज़ और मिलती हैं सबसे पहले आपको मिलेगा option तो यहां पर इनेबल compression कर सकते हैं compression से क्या होगा आपके जो backup होगा उसका थोड़ा सा size compress हो जाएगा वो size को disable करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं यहां पर आपको एक option दिखेगा skip digest generation during backup यह मुझे नहीं पता इससे actually क्या होता नहीं कभी इसको इतना साथा use किया है तो इसको हम फिलाहर स्किप कर देंगे इसके अलाबा encryption अगर आप चाहते हैं आपका जो backup है उस पर आप password लगा दे चीज और भी है यहां पर आपको इमेज वाले section दिख रहे हैं जैसे system है फिर system की image है vendor है फिर vendor की image है और फिर persist आपको दिएगा उसकी image भी है तो image को आप backup ना भी करें तो आपका काम चल जाएगा आपको सिर्फ main data backup करना ज़रूरी है image आप backup ना करें तो भी आपका काम हो ज लगबग 10 मिनिट के इंतजार के बाद में हमारे device का पूरा backup अब ready होने को है या complete होने को है और एक चीज आपको बता दू backup of data do not include any files in internal storage such as pictures और download तो आपके जो भी photos वगेरा है music files है कोई भी data है वो यहां पर backup नहीं हुआ है सिर्फ आपका system backup हुआ है system मतलब आपके phone की जो भी ROM है जो भी उसके अंदर application है अगर गूगल application उसके अंदर पड़ी हुई थी या इसके अलावा आपके phone का जो modem है उसका IMEI नमबर है यह सब चीजें आपका data backup नहीं हुआ है यहां पर तो finally हमारा backup complete हो गया है time कितना लगाया 625 सेकंड और लगबग मैं आपको 10 मिनट बता रहा था तो वही समय हुआ है अब back जाएंगे backup हमारा तयार है अब इसके बाद आपको backup दिखा दू के backup actually पहुंचता कहा पे है तो advance में जाएंगे file manager में जाएंगे और यह file manager वही है जो आपके phone का हमेशा से आपको मिलता है बट यह अभी हम इसके root storage में हैं तो यहाँ SD card में जाएंगे अब आप पैचान पा रहे होगे यह आपकी internal storage है इसके बाद TWRP का आपको दिखेगा एक folder इसके अंदर आपको मिलेगा backup और backup के अंदर यहाँ आपको backup देखने को मिल आप मुझे अपने phone को restore करना है वापस से वहीं पर जहां मैं था तो वापस से अपने phone में transfer करो और इसके बाद आपको जाना है restore वाले टैप पर अब restore पर आप जाओगे तो आपको यहाँ पर नाम देखने को मिलेगा यह time वाला अब नाम आप लोग अपने हिसाप से set कर सक default मिल जाते हैं तो वही date और serial number सारी चीज़े में यहाँ पर देखने को मिल रही है अब इस पर जैसे हम tap करेंगे तो क्या-क्या हमने backup किया था वो सारी चीज़े हमारे सामने आ गई है अब इसमें से अगर आप चाहो तो कोई भी optional चीज अपने device पर restore कर सकते हो मालो मैं चाह करते हो कि मेरे device में कुछ ज्यादा problem हो गई है मुझे नहीं समझ मारा कैसे इसको करना तो सारी चीज़ें आप लोग select कर सकते हो यह सारी चीज़ें आपने select की और इसके बाद में swipe to restore और जैसे ही आप कोई custom ROM install करते हो बिलकुल उसी तरीके से आपके device पर यह backup जो है वो भी restore होना शुरू हो जाएगा और जैसे ही यह चीज़ खतम होगी खतम होने के बाद आप अपनी device को normally reboot कर लेना and reboot करने के बाद में आपका phone normally चालू हो जाएगा तो बस दोस्तों यही ता आज के इस वीडियो में backup and restore के उपर एक tutorial मुझे उम्मीद है अब आपको backup and restore का जो importance है व अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like जरूर करना आपके ऐसे और दूफानी दोस्तें जो अपने phone पे ऐसी चीज़े करते हो तो उनके साथ में यह वीडियो जरूर शेयर करना और चैनल पे नएव तो चैनल अब आप करना subscribe मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो मे तब तक के लिए good bye